अस्सलाम वालेकुम मोहतरम स्टूडेंट, कैसे हैं तमाम लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। आप सभी का काफ़ी डिमांड आ रहा था क्लास 11th के स्टूडेंट के लिए कि सर नवंबर एग्ज़ाम का सब्जेक्टिव क्वेश्चन का पूरा फुल्ली सॉल्यूशन हम लोगों को चाहिए। मैं आपके लिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन का पूरा सॉल्यूशन के साथ हाजिर हुआ हूँ और इससे पहले ऑब्जेक्टिव का जो है पूरा सॉल्यूशन हो चुका है। अगर आप लोगों में से नहीं देखा तो देख लीजिए। बाकी सब्जेक्टिव कंप्लीट होने के बाद फिर मैं आप लोगों को लास्ट में एंड में ऑब्जेक्टिव का भी सॉल्यूशन देने वाला हूं, तो इस वीडियो से भी आप लोग इसको ऑब्जेक्टिव को देख सकते हैं। आइए फाइनली हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक यहाँ पे सेक्शन बी में पूछ रखा है, ध्यान से देखेंगे सारे स्टूडेंट। दरअसल सवालात में से किसी पांच सवालात का जवाब मुख्तसर देना है आपको। दो नंबर वाला क्वेश्चन है, इसमें आपको छोटा में जवाब देना है। सबसे पहले आपके पास क्वेश्चन नंबर ए में पूछ रखा है, ए में पूछ रखा है कि अशफाकुल्ला खां को फांसी क्यों दी गई। ये दो नंबर का क्वेश्चन है, एक लाइन में आप जवाब देंगे, मिल जाएगा। पाँच नंबर वाला क्वेश्चन मैं आपके लिए जो है टाइपिंग के साथ लेके आया हूँ, उसको आप लोग भी देखेंगे, ठीक है। चलिए पहले मैं आप लोगों को डायरेक्ट इसमें डायरेक्ट डायरेक्ट बता के जा रहा हूँ। अशफाकुल्ला खां को फांसी क्यों दी गई थी, तो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ ये जो है आज़ादी के लिए ख़िलाफ़ किया, इसलिए जो है इनको अंग्रेज़ों ने फांसी की सज़ा दी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग, पाँच का ही जवाब देना है इसलिए हम लोग पाँच का यहाँ पे जवाब देंगे, ठीक है। आगे आप लोगों को कहा है सर सैयद अहमद खां कब और कहाँ पैदा हुए, ठीक है। तो सर सैयद अहमद खां जो है 1817 ईस्वी में दिल्ली में पैदा हुए। कहाँ पे, तो आप लोग लिख सकते हैं दिल्ली या फिर दिल्ली, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ध्यान से देखेंगे सारे स्टूडेंट। हाल ही की किसी एक नज़्म का अनुवान कलमबंद करें, इसको हम लोग छोड़ देते हैं। उसके बाद ई नंबर पे आते हैं हम लोग। नज़ीर अकबर आबादी का पूरा नाम लिखिए। नज़ीर अकबर आबादी का पूरा नाम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद बेग था। क्या था? मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद बेग। नज़ीर अकबर आबादी का पूरा नाम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद बेग था, ठीक है। चलिए एफ नंबर क्वेश्चन पे है, हाली का दूसरा तखल्लुस क्या था? तो हाली का दूसरा तखल्लुस क्या था आप सभी को अगर पता है जवाब कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो हाली का दूसरा तखल्लुस था मीर। क्या था नाम आप लोगों को बता दे रहा हूँ मैं, मीर था दूसरा तखल्लुस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपके पास क्वेश्चन है एच नंबर सॉरी जी नंबर पे, इकबाल कब इंग्लैंड गए? तो इकबाल जो है ना 1905 ईस्वी में पढ़ाई के लिए लंदन गए थे और 1908 ईस्वी में लंदन से वापस आए, तो इसकी शक्ल जो है ना बिल्कुल चेंज हो गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे आपके पास है मीर लखनऊ क्यों आए, इसको हम लोग स्किप करते हैं। अब आगे है आपके पास मीर की, मीर क्योंकि पाँच का ही आप लोगों को जवाब देना है तो पाँच का मैं जवाब आप लोगों को दे रहा हूँ। देखिए मीर की किसी नसरी किताब का नाम बताइए। तो मीर की एक नसरी किताब का नाम है दिल है दिल फतेहपुर, ठीक है। आप लोग इस तरह लिखेंगे दिल और फ़तेहपुर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। इस तरह करके आप लोगों को फे है, यहाँ पे ते लिखना है, ठीक है। यहाँ पे हे है फ़तेह और यहाँ पे पा लिखना है, ठीक है। फ़तेहपुर, दिल फ़तेहपुर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपके पास मीर की किसी नसरी किताब का नाम, ये तो हो गया कंप्लीट। अब आपके पास है आई जे नंबर अफसाना, हाँ अफसाना रोशनी हमें क्या पैगाम दे रहा है। बाकी पाँच नंबर क्वेश्चन बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। पाँच नंबर क्वेश्चन का मैं, पाँचों नंबर क्वेश्चन का मैं जवाब दे चुका हूँ, ठीक है। चलिए फिर हम लोग बढ़ते हैं आगे पाँच पाँच नंबर वाला क्वेश्चन की तरफ। आपके पास सबसे पहले हैं मुंदरजा ज़ैल सवालात में से किसी तीन सवाल का जवाब देना है। यहाँ पे तीन सवाल का ही जवाब आप लोगों को देना है। यौम आज़ादी पर मजमून लिखने बोला है, आला तालीम या फिर मेरा बचपन, क्या है मेरा बचपन। मैं यौम आज़ादी पे आपके लिए जो है मजमून लिख के लेके आया हूँ, आप लोग देखेंगे, ठीक है। आगे आपके पास ऑप्शन है अपने बड़े भाई को ख़त लिखे जिसमें आपके आइंदा यानी आने वाला तालीम मंसूबा का जिक्र तफसील हो। अगर आप लोग ख़त लिखना आता है तो ख़त इसको लिख सकते हैं, ठीक है। बाकी ख़त लिखते तो ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए मैं दूसरा चीज़ उसके बदले में लेके आया हूँ। देखिए इसमें ख़ास से आप क्या समझते हैं, इसका भी जवाब मैं लेके आया हूँ। पाँच नंबर उसके अकसाम मिसाल तहरीर करें। उसके बाद देखिए मुंदरजा ज़ैल अल्फाज के अजदाद लिखिए। अजदाद मैं डायरेक्ट डायरेक्ट आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए देखिए अजदाद की बात करें तो अपोजिट यानी उल्टा अल्फाज, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे देखिए शब का रोज़ हो जाएगा, क्या हो जाएगा, शब का रोज़ यानी रोज़ का मतलब दिन, ज़मीन का आसमान, खुशबू का बदबू, करीब का बईद, बईद का मतलब होता है दूर, करीब का मतलब होता है नज़दीक, गम का आपका क्या हो जाएगा खुशी या फिर खुश, और ख्वाब का आपका क्या हो जाएगा हकीकत, हक का बातिन, ठीक है, जदीद का कदीम, ठीक है। ये आपका पाँच, यहाँ पे पाँच नंबर बिल्कुल फिक्स हो जा रहा है, यहाँ पे मिल रहा है आप लोगों को। आगे देखिए, आगे आपके पास है सर सैयद की तालीमी खिदमात पर रोशनी डालिए। तो सर सैयद की तालीमी खिदमात पर भी मैं रोशनी लेके आया हूँ आपके लिए। तो आप लोगों को सबसे पहले जो है ना यौम आज़ादी के ऊपर जो मजमून लिखना है जिसमें आपको पाँच नंबर मिलेगा, इसमें आप लोग लिखेंगे, ठीक है। देखिए पंद्रह अगस्त भारत के लिए बहुत ही अहम अहम है। इसी तारीख़ को उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत को आज़ादी मिली थी, इसलिए हर साल इस तारीख़ को यौम आज़ादी मनाते हैं। पंद्रह अगस्त को हम दिन भर खुशियाँ मनाते हैं। सुबह सवेरे कबल ही लोग जमा जमाअत बनाकर और झंडियाँ लेकर जो है भारत भारत जो है फेरी में निकलते हैं बेदारी के नगमे सात नारे लगते हैं। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। फटाफट से एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर मैं इसको पूरा पढ़ाने में लग जाऊं तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा, फिर ऑब्जेक्टिव भी पढ़ाना है, ठीक है। चलिए तो इसका स्क्रीनशॉट उम्मीद है आप लोग ले लिए होंगे, इसको आप लोग लिख देना है, ठीक है। चलिए आगे हैं आपके पास जो क्वेश्चन था इसमें ख़ास, तो इसमें ख़ास बोलें या फिर इसमें मारफा बोलें, दोनों सेम चीज़ ही होता है, ठीक है। इसमें मारफा की किस्में को आप लोगों को लिखने के लिए बोला है, इस तरह आप लोग लिख देंगे इसमें मारफा, या फिर ये इसी का दूसरा नाम है इसमें ख़ास। इसमें मारफा वह इसमें है जो किसी ख़ास आदमी या जगह या चीज़ को बताए, ठीक है। जो किसी ख़ास आदमी, जगह या चीज़ को बताए उसे इसमें मारफा कहते हैं। जैसे देखिए अहमद, पटना, गंगा, जमुना, हिमालय वगैरह, ये सारा सारा आपका इसमें ख़ास में आएगा। आप लोगों को बोला है कि उसका आ, किस पर कोई भी लिखा है। देखिए सबसे इसमें मारफा की सात किस्में होती हैं, आप लोगों को बताना है इसमें ख़ास की सात किस्में होती है। अलम नंबर एक अलम, नंबर दो ज़मीर, नंबर तीन इस, इसमें इशारा, नंबर चार इसमें मौसूल, और नंबर पाँच मुज़ाफ़, नंबर छः माउद, और नंबर सात में आपका मुनादा, ठीक है। ये आप लोगों को पूरा कंप्लीट लिख लेना है। चलिए आइए हम लोगों को और एक जवाब देना है, क्या है ध्यान से देखेंगे। देखिए सर सैयद अहमद ख़ान ने अपनी तालीमी खिदमात में इल्मी मैदानों को मज़ीद बढ़ाने, तलबा को तरबियत देने और दीनी तालीमात को मुआशरती फ़आलियतों फ़आलियतों से, ठीक है, फ़ेल की जमा है, फ़आलतों से जो है सॉरी हाँ, फ़आलतों से जो जोड़कर आवाम को फ़हमी और दीनी बुनियादों पर मज़बूत बना बनाने में अपना सरगर्म कर सरगर्म जो है किरदार अदा किया। इन्होंने दारुल उलूम कराची को एक मुअत्तबर तालीमी इदारा बनाने में अपना हिस्सा दिया, अपना जो हिस्सा दिया और तलबा को मुख्तलिफ़ मुआशरा मुआशरती मसाइल के हल के लिए मुस्तैद मुस्तैद सॉरी मुस्ताद किया, ठीक है। तो इसको आप लोगों को लिख लेना है। फाइनली मैं कंप्लीट सब्जेक्टिव का क्वेश्चन का सॉल्यूशन दे चुका हूँ, उम्मीद है आप लोगों को जो है ठीक लगा होगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को। फाइनली मैं आप लोगों के लिए class 11th का क्वार्टरली एग्जामिनेशन नवंबर 2023 में जो एग्ज़ाम हो रहा है, ये question paper ISC, ICOM and IA तीनों स्ट्रीम के लिए हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप लोगों को Class 12 की कंप्लीट तैयारी करनी है, आपके अपने ही YouTube channel A S Urdu education पे यहाँ पे Class 12 की कंप्लीट कोर्स कराई जाती है। अगर आप लोग इस चैनल से ज्वाइन रहना चाहते हैं, चैनल चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड तक शेयर कर दीजिए। आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस Question paper को। आप लोगों का जो एग्ज़ाम हो रहा है पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट आप लोगों को।
आंसर की यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले आप लोग देख लें, ये टोटल जो है नंबर ऑफ़ क्वेश्चन तीस रहता है। आप लोग कंटिन्यू देते आ रहे हैं monthly exam तो पता होगा नंबर ऑफ़ क्वेश्चन तीस रहता है, तीस में से आप लोगों को पच्चीस बनाना है, ठीक है। चलिए <clears throat> बढ़ते हैं आगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर एक, सवाल नंबर एक सबसे पहले आपके सामने मैं मुंदरजा ज़ैल में कौन सी तसनीफ़ तारीख तारीखी है? आपके पास ऑप्शन है डिफरेंट टाइप टाइप का, बाग बहिश्त, बाग व बहार, उसके बाद बाग का दरवाज़ा, बाग नूर। सवाल नंबर एक का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बाग का दरवाज़ा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके पास क्वेश्चन नंबर टू पे पूछ रखा है, बादशाह सलामत के कितने बेटे थे? तीन, चार, पाँच, छः। सवाल नंबर दो का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पांच बेटे थे, ठीक है। अगला सवाल तीन नंबर पे पूछ रखा है, शहजादी गुलशन आरा ने किस चीज़ के लिए हुक्म जारी किया? आपके पास ऑप्शन है आ, काश्तकारी, उसके बाद बाग, पौधा या फिर दरवाज़ा। सवाल नंबर तीन का ऑप्शन नंबर बी परफेक्ट हो जाएगा, बाग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके पास चार नंबर सवाल है, इकबाल का सन पैदाइश है। आपके पास ऑप्शन है अठारह सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर और अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन। सवाल नंबर चार का आप लोगों ने आंसर बता रखा है ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ अठारह सौ सतहत्तर बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल पाँच नंबर पे, इकबाल के आबा व अजदा कहाँ के रहने वाले थे? पाँच नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर आप लोगों ने सी बताया, कश्मीर, बिल्कुल परफेक्ट जवाब है। अगला सवाल छः नंबर पे, जावेद नामा का ताल्लुक किस जुबान से है? आपके पास ऑप्शन है उर्दू, फारसी, संस्कृत, हिंदी। सवाल नंबर छः का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? फारसी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके पास छः नंबर पे हो चुका है, ठीक है। सात नंबर क्वेश्चन, मुंदरजा ज़ैल में कौन सा शायरी मजमुआ इकबाल का नहीं है? सवाल नंबर सात का ऑप्शन नंबर आप सभी ने सी बता रखा है, बाल आ, बाल जिब्रील, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है आठ नंबर पे, मीर का असल नाम क्या है? ऑप्शन है मोहम्मद तकी, अली मुत्तकी, अली मोहम्मद, वली मोहम्मद। सवाल नंबर आठ का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मोहम्मद तकी हो जाएगा, ठीक है। मीर तकी का असल नाम मोहम्मद तकी है। नाइन नंबर क्वेश्चन आपके पास, मीर के कलियात उर्दू में कितने दवावीन शामिल हैं? सवाल नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, छः दवावीन जो है, दवावीन जो है शामिल है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर पे, मुंदरजा ज़ैल में मीर के अहम मीर के जो है ना हम असर शायर की निशानदही करें, यानी सेम उम्र का, ठीक है, यानी एक ही आगे पीछे दो साल तीन साल आगे पीछे, ठीक है। देखिए गालिब, इकबाल, दर्द और दाग। सवाल नंबर दस का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, गालिब हो जाएगा, ठीक है। मीर के हम असर शायर जो है गालिब है। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर पे, मीर उर्दू के अलावा किस जुबान में शायरी करते थे? हिंदी, तुर्की, अवधी, उसके बाद फारसी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का ऑप्शन नंबर आप लोगों ने भी बता रखा है, तुर्की बिल्कुल परफेक्ट जवाब है। अगला क्वेश्चन बारह नंबर पे ना निकातुल निकातुल शोरा किस ज़ुबान में लिखी गई किताब है? क्वेश्चन नंबर बारह का आप लोगों ने ऑप्शन नंबर सी बता रखा है, फारसी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल तेरह नंबर पे, मीर ने कहाँ वफात पाई? Lucknow, Agra, Calcutta, Delhi. Question number तेरह का आप सभी का आंसर ऑप्शन नंबर ए आया है, लखनऊ, बिल्कुल सही जवाब। चौदह नंबर क्वेश्चन आपके पास, हिंदू और मुसलमान एक कौम है, ये कॉल किसका है, ये कहना किसका है? चौदह number question option number C हो जाएगा, सर सैयद अहमद खां का है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अनोखी मुस्कुराहट कहानी किसने लिखी? तो आप सभी को पता होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन लिखे हैं। क्लास टेंथ में आप लोग इस क्वेश्चन को जो है पढ़ रखे हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी कौन कौन बताएं, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। चलिए, हिंदू और मुसलमान एक कौम है, ये कॉल किसका है? आप लोगों ने जान रखा, सर सैयद अहमद खां का है ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन सोलह नंबर पे, सर सैयद अहमद खान ने कब वफात पाई? सत्रह सौ सत्तानवे, अठारह सौ अट्ठानबे और अठारह सौ पचहत्तर और उन्नीस सौ दस ईस्वी। ध्यान रखना अठारह सौ सत्रह ईस्वी में जो है ना इनकी क्या हुई थी, पैदाइश हुई थी अठारह सौ सत्रह ईस्वी में, और इनकी वफात अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में। और गालिब की पैदाइश जो हुई थी ना कब हुई थी? अठारह सौ सत्तानबे ईस्वी, सॉरी सत्रह सौ सत्तानबे ईस्वी में। कब? सत्रह सौ सत्तानबे ईस्वी में गालिब गालिब की जो है पैदाइश हुई थी और वफ़ात अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी में, जबकि महात्मा गांधी की पैदाइश हुई थी, ठीक है। ध्यान रखना अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी में गालिब की वफ़ात हुई है और महात्मा गांधी की क्या हुई पैदाइश, और पैदा इसकी गालिब की पैदाइश सत्रह सौ सत्तानबे ईस्वी। और इसकी यहाँ पे पूछ रखा है सर सैयद अहमद खान, पूछ रहे हैं मंदरजा कौन सी किताब, सॉरी यहाँ पे सर सैयद अहमद खान ने कब वफात पाई? तो अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर पे, मुंदरजा ज़ैल में कौन सी किताब सर सैयद अहमद खान की लिखी हुई है? आसारुस सनादीद, असबाब बगावत हिंद, खुतबात अहमदिया, इनमें से कोई नहीं। सत्रह नंबर क्वेश्चन का आप सभी का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ चुका है, खुतबात अहमदिया बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अठारह नंबर पे ध्यान से देखेंगे, रोशनी का ताल्लुक किस सिन्फ से है? सत्रह नंबर क्वेश्चन हो चुका है हम लोग का ना, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों ने बता रखा। अफसाना, नावल, दास्तान या फिर ड्रामा। अठारह नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अफसाना हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग बढ़ते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन, प्रेमचंद का पहला अफसानवी मजमुआ है सूज़े वतन, उसके बाद शहीद वतन, राह वतन, वतन दोस्त। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का ऑप्शन नंबर ए आप लोगों ने बता रखा, राह वतन बिल्कुल परफेक्ट है। बीस नंबर क्वेश्चन, प्रेमचंद का असल नाम क्या था? आपके पास ऑप्शन है रघुपति सहाय, रघु रघुवर, सॉरी हाँ रघुवर सॉरी रघु राय है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी पे Raghu Rai, option number C में है अजायब अजायब लाल, उसके बाद धनपत राय। देखिए इस, इसमें जो है स्क्रीन टूटा हुआ है इसलिए साफ साफ यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा था, आप लोग मत सोचना कि पढ़ने में टाइम लगा रहे हैं, ठीक है। बीस नंबर क्वेश्चन का फाइनली आप लोगों ने ऑप्शन नंबर ए दे रखा, सॉरी डी, बीस नंबर क्वेश्चन था ना, हाँ बीस नंबर क्वेश्चन का आप लोगों ने धनपत राय जो भी बता रखे बिल्कुल परफेक्ट है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन आपके पास, सोज़े वतन को किस साल अंग्रेजी सरकार ने जब्त कर लिया? क्वेश्चन नंबर इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उन्नीस सौ आठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन बाईस नंबर पे हम लोग आते हैं, यहाँ पे पीछे हो गया एक बार में अचानक से। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन आपके पास है, गालिब के खतूत के मजमुए का नाम क्या है? आपको पता होगा ओदे हिंदी और उर्दू मुअल्ला, ये दोनों खतूत के मजमुआ गालिब का है। तेईस नंबर क्वेश्चन, मुनाज, मुनाजिर रहम व इंसाफ किस आ, की नज़्म है? अल्ताफ़ हुसैन अली, अल्लामा इकबाल, नज़ीर अकबर आबादी, रज़ा नकवी वाही। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नज़ीर अकबर आबादी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, उर्दू का अवामी शायर किसे कहा जाता है? आपके पास ऑप्शन है रज़ा नकवी वाही, नज़ीर अकबर आबादी, अल्लामा इकबाल, मिर्ज़ा गालिब। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर आप लोगों ने डी बता रखा, बहुत अच्छा, मिर्ज़ा गालिब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, उर्दू में मुरक्कब हरूफ की तादाद कितनी है? ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? पंद्रह है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स नंबर पे अलिफ की कितनी किस्में हैं? दो, तीन, चार, इनमें से कोई नहीं। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए होगा, दो किस्में होती है। अलिफ की कितनी किस्में होती है? दो किस्में, अलिफ ममदूदा और अलिफ मकसूरा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपके पास मुंदरजा ज़ैल में कौन तखल्लुस की मिसाल नहीं है? सज्जाद ज़हीर ये तखल्लुस नहीं करते थे, बाकी गाली हाली गालिब हालिफ और उसके बाद फ़राक, ये सारा का सारा तखल्लुस का मिसाल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर पे लवाजिम इसमें की कितनी किस्में हैं? तो लवाजिम यानी माना के एतबार से इसमें की कितनी किस्में हैं? तो दो किस्में होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन उनतीस नंबर पे मुंदरजा ज़ैल में इसमें आम की मिसाल कौन है? तो गाय जो है ना इसमें आम में हो जाएगा। गंगा नदी, हिमालय, इनमें से कोई नहीं, तो ये तो होगा नहीं। देखिए गंगा नदी तो इसमें खास हो गई, हिमालय भी इसमें खास है, लेकिन गाय यहाँ पे इसमें आम हो रहा है। तीस नंबर क्वेश्चन आपके पास मुंदरजा ज़ैल अल्फाज में से किस लफ्ज़ का मुअन्नस होता है? कहने का मतलब ये है यहाँ पे कौन ऐसा लफ्ज़ है जिसका मुअन्नस भी होता है, यानी यहाँ पे आ, कौन सा लफ्ज़ का मुअन्नस होता है? जैसे तोता, हम लोग तोता आ, क्या, क्या तोती बोलेंगे? मुअन्नस इसका आप लोग तोता दोनों मुअन्नस होता है, बट इसका नाम जो है ना एक ही होता है, तोता ही बोलेंगे, ठीक है। कौवा, कौवा का क्या कुछ अलग से कौवी होता है क्या उसका मुअन्नस? वो भी नहीं होगा। चीता का क्या चीती होता है? तो ये सारा का सारा जो है ना मुअन्नस वर्ड पता नहीं चलता और देख के भी आप उसको परख नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए बैल जो है ना ये पे यहाँ पे मुज़क्कर लफ्ज़ है बैल, और बैल का मुअन्नस क्या होता है? गाय। क्या होता है बैल का मुअन्नस? गाय, ध्यान रखना क्या होता है भाई?
गाय होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कह रहा है कि मुंदरजा ज़ैल अल्फाज में से किस लफ्ज़ का मुअन्नस होता है, तो बैल का मुअन्नस गाय होता है, ठीक है। यानी मुअन्नस बोले तो तानिस, तानिस बोले तो स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग बोले तो फीमेल, ठीक है। और आ, मेल को मुज़क्कर कहते हैं, ठीक, क्या कहते हैं? मेल को मुज़क्कर, और एक उर्दू में ही इसको क्या कहते हैं, तज़कीर कहते हैं, ठीक है। फाइनली आप लोगों का monthly exam, November monthly exam का Question paper का फुल सॉल्यूशन आप लोगों ने देख लिया। आप लोग अपना अपना कमेंट सेक्शन में फीडबैक बताना, और जो भी चैनल से ज्वाइन होना चाहते हैं ज्वाइन हो जाना। अगर आप लोग चाहते हैं Class 12 का अभी से तैयारी करें, इस नंबर पर राब्ता करके आप लोग कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, 950 821 और 47 और उसके बाद 60, इस नंबर पर राब्ता करके कंप्लीट नोट्स पीडीएफ और कोर्स पे ज्वाइन हो सकते हैं Class 12 के लिए, ठीक है। बाकी क्लास आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना अपना राय फीडबैक ज़रूर बताना। मिलते हैं एक अगली सेशन में अगली क्लास में, जब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़ एंड जय हिंद जय भारत।